नमस्कार, आज से हम लोग देश और दुनिया में चल रहे business, share market, commodity market और अन्य तमाम इससे जुड़े खबरों के बारे में अपडेट लाएंगे, जिससे हर तरीके से जानकारी आप सभी को मिल सके। बजट आने के बाद शेयर में तेजी का माहौल बना था, लेकिन लगातार तेजी के बाद कल सेंसेक्स 770 अंक तक गिर गया, जिससे बैंकिंग सेक्टर में काफी ज्यादा गिरावट देखी गई। IT sector में मुनाफा वसूली के कारण गिरावट देखी जा रही है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। तो स्टार्टअप इंडिया सीड फंड के लिए गवर्नमेंट दो सौ तिरासी दशमलव पाँच करोड़ रुपए तक इन्वेस्ट करने की योजना बना रही है, जो कि काफी हद तक नए स्टार्टअप जो करने की सोच रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ी बात है। इससे हमारे देश के नए एंटरप्रेन्योर को एक इनिशियल बूस्ट मिलेगा। अगली खबर है टाटा पावर की तरफ से। टाटा पावर ने इलेक्ट्रिक्स व्हीकल के लिए चार्जिंग स्टेशन लगाने के लिए अपोलो टायर्स के साथ करार किया है। इसके तहत कंपनी अपोलो टायर्स के कमर्शियल व्हीकल और यात्री व्हीकल के क्षेत्रों में चार्जिंग स्टेशन लगाएगी। अगली खबर है एलआईसी की तरफ से। एलआईसी यानी भारतीय जीवन बीमा निगम एवं पॉलिसी बाजार इंश्योरेंस ब्रोकर्स प्राइवेट लिमिटेड के बीच आपसी समझौता होने के बाद समझौता होने के बाद अब नया बिजनेस की शुरुआत करेगी। अगली खबर है इमामी के तरफ से। इमामी के संस्थापक अब इस्तीफा देंगे और अपनी नई पीढ़ी को कमान सौंपने के बारे में विचार कर रहे हैं। इससे कंपनी के वैल्यू पर कितना असर पड़ेगा और आने वाले चेयरमैन हर्ष गोयनका किस तरह से कंपनी को आगे ले जाते हैं, ये देखना काफी दिलचस्प होगा। ऑटो सेक्टर की खबरों पर ध्यान दें तो ऑटो ने एसयूवी Q7 का नया संस्करण लॉन्च किया है, जिसकी कीमत 80 लाख रुपया है। कंपनी के हवाले से बताया गया है कि इसे भारत में तैयार किया गया है। इसकी खासियत की बात करें तो ये कार 5.9 सेकंड में 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकती है। किया इंडिया का निर्यात 1 लाख से अधिक गाड़ियों का हो चुका है। किया ने सितंबर 2019 में निर्यात शुरू किया था। कंपनी ने कहा है कि इतने कम समय में ये आंकड़ा पार करना बहुत बड़ी उपलब्धि है हमारे लिए। सबसे ज्यादा निर्यात किए जाने वाले क्षेत्रों की बात करें तो पश्चिम एशिया, अफ्रीका, मिडिल और साउथ अमेरिका जैसे जगहों का नाम है। कमोडिटी मार्केट के बारे में बात करें तो सोने के भाव में शादी के सीजन के कारण तेजी दिख रही है, जबकि चांदी के दामों में गिरावट देखी गई है। भाव की बात करें तो सोने का भाव अड़तालीस हजार दो सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। इस महीने के सबसे पहली आईपीओ यानी इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग की लॉन्चिंग हुई है। मान्यवर ब्रांड बनाने वाली कंपनी वेदांत फैशंस ने अपने आईपीओ लॉन्च किया है। 4 फरवरी से लेकर 8 फरवरी तक ये खुला रहेगा। प्राइस बैंड की बात करें तो आठ सौ चौबीस रुपए से आठ सौ छियासठ रुपए प्रति इक्विटी शेयर तक तय किया गया है। मतलब ये कि आईपीओ में एक शेयर की अधिकतम कीमत आठ सौ आठ सौ छियासठ रुपए होगी। बाकी और अपडेट के लिए बने रहे हमारे साथ।